37 साल की इतिहास में पहली बार हुआ है क्या? ताज महल को बोला गया है कि प्रॉपर्टी टाक्स और पानी के बिल भर तो ताज महल कहां से प्रॉपर्टी टाक्स और पानी के बिल भरेगा या फिर ताज महल के बिहाफ पे भी टाक्स कौन भरेगा ये सभी notices issue करे हैं उत्तर प्रदेश government ने और सिर्फ ताज महल नहीं In fact, आगरा के किले को भी ऐसे notice मिले हैं दो notice मिलें ताज महल को और एक मिलाए आगरा के किले को दोनों ही monuments को बोला गया है कि लगभग 1 करोड रुपे के dues क्लियर कर दो ASI यानि Archaeological Survey of India को बोला गया है कि या तो एक करोड रुपे के dues कर दो clear 15 दिनों के अंदर नहीं तो ताज महल को attach कर दिया जाएगा ASI को बोला है कि 1.40 लाक और एक करोड रुपे के property tax and water tax के bill क्लियर कर दीजे In fact, एक और heritage site है इतमाद उद दौला इसके उपर भी property और water tax के notice issue हुए है Notice में साफ साफ ये भी लिखा है कि अगर bill नहीं पे किया तो आगे क्या किया जाएगा लेकिन आप ये सुनके बिल्कुल मत घबराईए क्योंकि ये ना ही आपका ताज महल कहीं जा रहा है ना ही आपका आगरे का किला क्यों क्योंकि ASI ने साफ साफ statement में बोल दिया है कि ये bills शायद किसी गलती से issue हुए है और monuments के उपर किसी भी तरह का tax नहीं लगता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई उसे like करें, share करें, चानल को subscribe करें और इससे related कुछ भी comments है तो हमें comment section में जरूर बताएं